ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए सब्सक्राइब कर लीजे मेरे चानल को और बेल आइकन को पैस करना तो बिल्कुल भी मत भूलना ताकि जब भी मैं नए वीडियो लेकर आऊ आपके फोन की घंटी बचाए अज़ आपको पता चले गया होगा हर फ्राइड़ आ रही है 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 यसमें आप से मैं बाते करती हूं इसी तरह के कुछ प्राइबट पार्ट से रिलेडिड आपके जो भी कोशन होते हैं उनको मैं उनको एक वीडियो बनाती हूं और आपको नॉलिज देती हूं इसके बारे मे तो मेरि जतनी पुरारी वीडियो से आप चेक कर सकते हो मिरे हैश्टाइग बी बोल्ट की प्लेलिस्ट में जाके इस वीडियो के एंड में उसका लिन्क दे दूंगे आप वहाँ जाके भी चेक कर सकते हो आज की जो वीडियो है उसमें मैं बात करने वाली हूँ जो discharge हमें होता है हमारे प्राइविट पार्ट से चाहें वो girls हो या boys हो दोनों को ही ये discharge होता है girls के case में इस discharge को vaginal discharge कहा जाता है और जो boys होते हैं उनके case में से penile discharge कहा जाता है तो आज दोनों की ही जानकारी आपको दोंगी कि ये कैसा होता है क्यूं होता है कब ये normal है और कब आपको चिंता करने की जरुवत है और doctor को विजिट करने की जरुवत है सब कुछ जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी कि देखो female की जो discharge में आपको काफी वीडियो अरेडी मिल चाहेंगी YouTube पे और penile discharge के बारे में मुझे कोई भी एक दग्गी वीडियो नहीं मिली YouTube पे किसी ने इसके बारे में बात नहीं किया हुआ ठीक है girls को educate करना है girls को बताने ही ये बाते ठीक है उनको उतना पता नहीं होता पर मेल्स को भी प्रॉपर नॉलेजिक चाहिए ना तो आइटिंग ये वीडियो जो है मेरी काफी आपके काम आएगी तो सबको जरूर शियर कर देना अपने कॉंट्टेक्ट में सबको पता होनी चाहिए ये बाते तो जल्दी से फटा-फट से देखो ये वीडियो को और लाइक, कॉमेंट, शियर करना बिल्कुल मुद भूलना और सबस्क्राइब जरूर कर लेना मेरी चानल को बिकुर सबस्क्राइब अगर आप करोगे तो मेरी फ्यूचर में आने वाले विडियो को पूरा देखना देखना फिकूस suivी दोनों Πी नोवले नवस्सक्राइब करें । specially जबऄ को खीज है अगर आपके पास तो दोनों ही चीजों की नौलवज आप को ऊनी चाहिए तो व्जाइनल डिस्चार्सट की बारे मेरे overhead ै गाने में बात करूँ तक kicking को यह discharge होता है जब आपने नोटिस किया हुआ आपकी पेंदीर पे कभी कबार, you know, महीने के बीच में कुछ वाइट सा discharge या फिर क्लियर टांस्पिरिंट टाइप का आपके बीकाफिव यह कurांउक कै इसके कया कारान होते हैं, देखो दो कारान होते हैं जब भी बिलोकुल नॉर्मल होता है, पहला कारान तो यह कि आपकी वजायना हो सकता अपनी क्लीनिंग कर रहे हो क्लीनिंग ऐसे कि देखो जैसे बाहर की आपकी बॉड़ी होती है इसके आप क्लीनिंग करते हो जो आप नहाते हो बॉड़ी को साफ करते हो सावन वगड़ा लगा के तो इसकी क्लीनिग हो जाते है आपके body के अंदर की cleaning होती है उसके लिए आपकी body जिसे कि आपका जो urine pass होता है या फिर आपकी stool pass करते हो आप जब potty वगरा करते हो उस cases में आपकी जो अंदर की body है वो clean हो रही होती है जो भी ऐसी चीज़ें जो आपकी body के लिए you know required नहीं है वो सब निकल जाती है same process में जैसे ही आपका ये discharge आता है उसमें आपकी वजायना कि ऐसी चीज़ें जैसे कि dead cells हो गए यादर कोई ऐसा bacteria हो गया जो कि आपकी body में है वो सारा आप पावसार्प कर देती है आपकी वजायना ये discharge के तरू तो ये कभी कबार थोड़ा बहुत आपको discharge देखने को मिलेगा ये बिल्कुल normal होता है और दूसरा जो reason होता है इस discharge का वो ये होता है कि अगर आप ovulation में हो यानि कि आपकी body में sexual arouse आप हो रहे हो या sexually आपका मन कर रहा है sexually active होने का या फिर आपकी body में ऐसा कुछ time चल रहा है जब आपके eggs जो है आपकी घरभाशी के अंदर जो egg है अंडे है आपके वो fertile होने को तयार है तो ऐसे time पर हो सकता है आपको ये discharge आए तो ये दोनों ही cases में बिल्कुल normal है दोनों ही cases में कम या जादा हो सकता है जब भी आपका जो discharge है उसमें कोई भी बड़ा change आए जैसे कि color उसका अगर change हो जाए या उसमें से कोई smell आने लग जाए normally इसमें से कोई smell नहीं होती कोई इसमें आपको गंध नहीं आएगी बट अगर आपको होए कि कुछ changes में हुआ है जैसे कि color change हो इसमें गंध आने शुरू हो या फिर सी consistency में कुछ you know normal से अलग changes आपको देखने क मिले तब आपको इसमें चिंटा करने के सवर्वत है किस तरह के आपको changes में देखने को मिल सकते हैं और क्यों मिल सकते हैं वो आपको बता रहेते हो देखो अगर आप pregnant हो तो आपको changes इसमें देखने को मिलेंगे अगर आप breastfeed करा रहे हो बेबी को तो आपको changes देखने को मिल इसके अलावा अगर कोई और drastic change आए जैसे कि आपका जो color है इसके discharge का वो अगर change हो जाए जैसे कि अगर bloody आ रहा है या brown color का आ रहा है तो इसका मतलब आपकी जो period की cycle हो हिल गई है और या फिर आपको cervical cancer है उसके cases में भी bloody या फिर brown color का हो सकता है दोनों ही cases में आपको doctor को visit करन कि आपको knowledge देंगे कि क्या reason है दूसरा अगर इसका color green आए या फिर yellow आए पीला या फिर हरा अगर color आए आपके discharge का तो भी again आपको कोई sexual transmitted disease हुई है कोई infection या allergy हुई है या फिर कोई bacterial infection हुआ है इन सारे cases में भी again आपको doctor को visit करने की जरूवत है और पूछने की जरूवत है इसके अलावा अगर आपको कोई infection हुआ है आपको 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 दिखाता है कि infection आपकी बॉड़ी में हुआ है ऐसे case में आपको फोरन ध्यान इस पे देनी की जरूवत है आपको अपने जो भी आपको infection हुआ है उसको treat करने की जरूवत है इस पे मैंने एक separate video अपनी चैनल पे बनाया हुआ है कि कैसे आपको अगर आपके बजायना में बोई भी जलन, खुजली, rashes वगरा की आप problem हो तो तो रहन दॉक्टर के पास जाए और वहां पे अपना उसको check up कराईए और ठीक करवाईए उसे तो आप वो video देख सकते हो अगर initial stage पे हुआ आप तो वहां से check कर लीजे और अपने आपको वहां से treat कर सकते हो नहीं तो आप doctor को visit कर लीजे तो I think यहाँ पर मैंने clear कर दिया ह कि कभी नॉर्मल है और कभी नॉर्मल नहीं है अगर color इसका change होता है इसमें से गंद आती है आपके discharge में सही आपके consistency change होती है या कोई और आपको लक्षर देखने को मिले लाए लाएक आपके abdomen में pain हो रहा है और कोई pain वगरा हो रहा है साथ में और साथ में discharge भी आ रहा है फ नॉर्मली भी boys अगर आपने नियोटिस किया हो कि जब आपकी जो penis की जो skin होती है उसको जब आप पीछे की तरफ करते हो तो वहाँ पे आपको कुछ white white देखने को मिलेगा discharge यह favical जैसे consistency में हो सकता है white हो सकता है clear भी हो सकता है तो इस तरह के discharge आपको देखने को मिलेगा अ यह बना होता है आपकी body के cells से और आपकी body में जो body oil होता है उससे या फिक कोई और जो आपके body में lubrication का काम करता है यह आपके उस जगह को lubricate करता है हाइडरेट करता है इसलिए आपकी body यह generate करते है यह थोड़ा-थोड़ा mode में विससे तो generate होता है पर थोड़ा-थोड़ा खटा होके, काफी खटा हो जाता है और नॉर्मल एजिन बॉइस का यूनो, इसकिन जो है वहाँ की पीनिस की वो नहीं निकली हुई होते हैं जिसे कि मुस्लिम सोसाइटी में या कुछ किशिल्स में भी ये हटा दिया जाता है बच्पन में ही हम हिंदूस में नहीं हटाया जाता और इस रीजन के वज़र से काफी इसको सफाई की जरूरत होती है तो जैसे ही आप ये देखें इसको फॉरण इस पे ध्यान दें क्लीन करें उस एरिया को प्रॉपर अच्छी तरह से ये आप नॉर्मल पानी का यूज कर सकते हो गुन्बूने पानी का आप यूज करोगे तो और अच्छा है विकुर सारे बेक्टीरिया वगरा सब किल हो जाएगे गुन्बूने पानी से तो आप अच्छे से क्लीनिंग करो इस एरिया की वैसे तो ये बिल्कुर नॉर्मल है इस मैगमा इसे बोलते हैं और ये बॉडी का आपका नैच्रल ही फ्लूट है और ये नॉर्मल है वहाँ पे होना बट इसको क्लीनिंग वगरा की बहुत जरूरत है अगर आपने उससे में ध्यान नहीं दिया तो ये आपका infection हो सकता है वहाँ पे allergy हो सकती है आपको हो सकते हैं साथ ही अगर इस cases में आपने पार्टनर के साथ sexually intercourse किया तो आपके पार्टनर को भी infection transfer हो सकता है तो आप अटाफट से cleaning पे ध्यान दीजे तो ये इस case में normal है जैसा मैंने आपको कहा बट ये कभी normal नहीं है देखो आपके body खुद ही कुछ और science दिखाने लग जाएगी आपके discharge के साथ-साथ तब आप चेक कर सकते हो खुद को कि कुछ गरबर है और आप डॉक्टर को विजिट कर सकते हो पहला case तो है कि जब आपको urine infection हुआ हो तब ये आपको discharge हो सकता है और साथ ही साथ आपको जल्दी जल्दी अर्ज होगी कि बार बार आपको urine पास करने जाना है urine करते टाइम आपको pain हो सकता है lower abdomen में आपको pain हो सकता है इसके साथ ही यूरीन करते टाइम हो जलेगा, खुझली भी हो सकती है आपके प्राइविट पार्ट एरिया में, तो ये सारे लक्षर हैं कि आपको यूरीन इन्फेक्शन हुआ है, फॉरण आप लॉक्टर को विजिट करिए, अपनी जाच कराए है और ठीक कराए, दूसरा कारण हो सकता है कि आपको कोई seksual transmitted disease हुई हुए या कोई infection हुआ हो, ऐसे केसिस में आपको discharge के साथ साथ, डूर अबडॉमन में पेन हो सकता है, आपको sexual intercourse में पेन हो सकता है, आप जब ejacuation करते हो अपने penis से, तब आपको pain हो सकता है, इसके साथ urine pass करने में आपको pain हो सकता है urine pass करने में आपको blood भी आ सकता है, तो इन में से कोई भी lakshar आपको अगर दिख रहे हैं, अपने discharge के साथ-साथ, again आपको डॉक्टर को विजिट करने की जरूवत है और इसको treat कराने की जरूवत है, तो check up कराईए अपना ऐसे cases में, और जैसे में आपको खा कि अगर कोई और lakshar नहीं है, नॉर्मल अगर आपने सिर्फ discharge ही देखा है तो हो सकता है, वो natural आपकी body की cleaning हो रही हो, इस वज़े से है, again, but इसे time में girls भी, boys भी, जब भी आपको discharge आई, इस time पि cleaning की बहुत बहुत ज़ादा जरूरत होती है आपकी panties जो है गवों कीली हो गई है, फटा-फट उसको change करो, quarter की panties पहनो और चुब panties हैं try करो कि वो धूप में सुखे हैं जिससे की bacteria वगरा जो हैं, वो kill हो जाएं, इसके साथ ही अपने private part area को clean करो, wash करो, पानी से लगातार, थोड़ी थोड़ी देर में, कोशिश करो और यही स्वस सारे चीज़ें थी, जो मुझे आपको बतानी थी I hope आपकी जतने भी doubts हैं, वो मैंने clear कर दी हूँ, इस वीडियो के through और कोई भी अगर आपके question हो, आप मुझे question अपने सारे comment करके बता सकते हो, और कोई एगर वीडियो की request है, वो भी आप मुझे comment कर सकते हो अगर वीडियो पसंद आई हो, थोड़ी बहुत जानकारी मिली हो, like जरूर करना, comment जरूर करना और share जरूर करना सबके साथ में, because ऐसी चीज़ता मैंने आपको कहा, ऐसी चीज़ों की जानकारी इतनी available नहीं होती, और जैसे कि आपको मैंने कहा था, vaginal discharge फिर भी थोड़ा बहुत लोगों ने इसके बारे में बताया है, और penal discharge किसी ने इतना जादा कुछ नहीं बताया हुआ है, तो अगर आपको यह मैंने knowledge दी है, तो प्लीज इसे अपने तक ही मत रखना, आगे जरूर दूसरे लोगों को पहुचाना, तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, मैं विनूँगी आपसे नेक्स फ्राइडे, नेक्स वीबोर्ड की वीडियो के साथ, बढ़ बढ़ बीच में भी मेरी वीडियो जा आती रहती है, तो जरूर सब्सक्राइब कर लो, बैल आइक में को प्रेस कर लो, ताकि मेरी वीडियो आप देल पाओ, तो बाबाई, टेक केर